Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं अंकित अग्रवाल एंड पिछले एक दो दिनों से आप देख रहे होंगे मेरे वीडियोस नहीं आ पा रहे हैं। इसका कारण है कि मैं एक बहुत ही सुंदर और अच्छे नेशनल पार्क में हूँ। मतलब ये एशिया का, वर्ल्ड का फाइनेस्ट नेशनल पार्क कहा जाता है। आपके लिए एक सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि बंजार नदी और हलून नदी, हलून और बंजार नदी ये कौन से नेशनल पार्क से होते हुए जाती है, कौन से नेशनल पार्क से गुजरते हुए जाती है? क्या आप, क्या आप ये बता सकते हैं? इनफैक्ट मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो आप मेरे पीछे नदी देख रहे हो, जहाँ पर मैं रुका हुआ हूँ, इस स्टे के जस्ट बगल से ये नदी गुजर रही है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। काफ़ी सुंदर दृश्य आपको दिख रहा होगा। तो ये जो नदी है दोस्तों, ये है आपकी बंजार नदी। ये जो नदी है ये बेसिकली बंजार नदी है। एंड ये बंजार नदी काफ़ी बड़े बफर एरिया से, कोर एरिया से होकर गुजर रही है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो इस नदी के जस्ट उस पार अगर आप देखोगे, नदी के उस पार, तो वहां पर कोर एरिया स्टार्ट हो जाता है। किसी भी नेशनल पार्क में कोर एरिया में कोई भी सेटअप करना अलाउड नहीं है। तो मैं बफर जोन में हूँ इस समय, तो एकदम एंड पे हूँ। और जैसे ही नदी को क्रॉस करते हैं वहाँ से कोर एरिया स्टार्ट हो जाता है, जहाँ पर ज़्यादातर जो जानवर हैं, टाइगर हो गए, ये सब चीज़ें आती हैं। और क्या बता सकते हैं कि बंजार नदी कौन से नेशनल पार्क से होकर गुजरती है? मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा, लेकिन जैसा कि आपको पता होगा कि ये एक प्रोटेक्टेड एरिया होता है हमारे देश में। आपको पता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, नेशनल पार्क हो गया, बायोस्फीयर रिजर्व हो गया, ये सब आपका प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं। एंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क में अक्सर डिफरेंस आम जनता है जो उसको उतनी पता नहीं होती है, लेकिन आमतौर पर अगर हम देखें तो जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है उसमें ह्यूमन एक्टिविटीज़ ज़्यादातर चीज़ें अलाउड होती हैं, ठीक है। और नेशनल पार्क में काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस होता है। इनफैक्ट पब्लिक के लिए भी ओपन नहीं होता है। नेशनल पार्क में कुछ जो सफारीज वगैरह होती हैं वही कराए जाते हैं थोड़े बहुत। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में भी अगर आप देखोगे तो कमर्शियल बेसिस पर चीज़ें नहीं होती हैं। थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर हो गया, कुछ कुछ चीज़ें अलाउड होती हैं, लेकिन कमर्शियल बेसिस पर नहीं हो पाता है। इसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो स्पेसिफिकली कोई फ्लोरा हो गया, फौना हो गया, एनिमल, प्लांट, उन सबको सेव करने के लिए किया जाता है। नेशनल पार्क में भी किया जाता है, जैसे उसमें टाइगर रिजर्व भी होते हैं, आपको पता होगा। इनफैक्ट जिस नेशनल पार्क में मैं हूँ इस समय, वो एक टाइगर रिजर्व भी है। तो अगेन आपके लिए मौका है कि आप बता सकते हो ये कौन सा नेशनल पार्क है। एंड uh, एक और जो डिफरेंस होता है, मेन डिफरेंस होता है, वो ये है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का कोई फिक्स्ड बाउंड्री उतना ज़्यादा क्लियर नहीं होता, लेकिन नेशनल पार्क की जो फिक्स्ड बाउंड्री है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर होती है कि ये आपकी बाउंड्री है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। और इसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो आपका अपग्रेड किया जा सकता है नेशनल पार्क में, और जो नेशनल पार्क है उसको डाउनग्रेड नहीं किया जा सकता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। इनफैक्ट ये जो नेशनल पार्क है इस समय जिसमें मैं हूँ, वो भी पहले एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी और उसको आगे चलकर नेशनल पार्क में जो है अपग्रेड किया गया था। और इनफैक्ट अगर थोड़ा सा और मैं आपको डेटा दूं तो पहला जो देश का नेशनल पार्क था वो था जिम कॉर्बेट, उत्तराखंड में, जो आज के डेट में आप देखते हो। ये बनाया गया था 1936 में और 1970 आते आते मुश्किल से पांच ही वाइल्ड नेशनल पार्क थे देश के अंदर, पांच नेशनल पार्क थे। और आगे चलकर 1972 में आपको याद होगा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आता है, फिर 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लाया जाता है और इसकी वजह से बहुत सारे नेशनल पार्क डिक्लेयर किए जाते हैं, स्टैब्लिश किए जाते हैं देश के अंदर। और आज के डेट में अगर आप देखिए तो लगभग लगभग 106 नेशनल पार्क हैं, लेकिन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बहुत ज़्यादा हैं, लगभग 550 से ज़्यादा, 551 के करीब जो है आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेगी। तो चलिए इसका आंसर भी हम बता ही देते हैं। ये जो नदी आप देख रहे हो, बंजार नदी मैंने आपको बताया, और ये ये बेसिकली गुजरती है कान्हा टाइगर रिजर्व से। जी हाँ, कान्हा नेशनल पार्क हो गया, कान्हा टाइगर रिजर्व हो गया। तो मैं इस समय कान्हा नेशनल पार्क में हूँ, जो कि एक टाइगर रिजर्व भी है। और अगर हम बात करें कान्हा नेशनल पार्क की, तो जैसा कि आपको पता होगा जो हमारा पूरा देश है, अगर हम इसको नॉर्थ और साउथ में डिवाइड करें तो विंध्याज और सतपुराज बीच में आती हैं आपका, जो हाईलैंड्स हैं, विंध्याज एंड सतपुराज, तो विंध्याज एक प्रकार से डिवाइड करती है, राइट। तो ये जो नेशनल पार्क है ये बसा हुआ है जो है सतपुरा में, और सतपुरा में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे रेंजेस हैं, उसमें से जो एक रेंज है दैट इज मैकाल रेंज। तो ये ये जो कान्हा टाइगर रिजर्व है दोस्तों, कान्हा नेशनल पार्क है, ये मैकाल रेंज में आपको देखने को मिलेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। और 1933, जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि ये जो नेशनल पार्क है ना, ये पहले एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था, तो 1933 में इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था और आगे चलकर 1955 में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया गया था। एंड आई एम श्योर कि आप में से बहुत से लोगों को ये भी पता होगा कि जो रुडयार्ड किपलिंग की जो बुक है ना, द जंगल बुक, तो उसका भी जो इंस्पिरेशन है वो कान्हा से ही आता है, कान्हा नेशनल पार्क से ही आता है, कान्हा टाइगर रिजर्व से। मोगली और जंगल जंगल पता चला है, वो जो पूरा सॉन्ग है बचपन में काफ़ी फेवरेट हुआ करता था। एंड ये जो कान्हा टाइगर रिजर्व है, कान्हा नेशनल पार्क है, ये मध्य प्रदेश का सबसे लार्जेस्ट है, ये भी ध्यान में रखिएगा। एंड इसके अंदर कई सारे जो एनिमल्स हैं, टाइगर हो गया, लेपर्ड हो गया, इसके अलावा स्लॉथ बियर है, बारहसिंगा। इनफैक्ट ये पहला नेशनल पार्क था देश का जिसने मैस्कट को बनाया था, आपका मैस्कट डिक्लेयर किया था, और बारहसिंगा ही इसका मैस्कट था एक प्रकार से, ठीक है। एंड तो ये ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट एनिमल्स थे, लेकिन हर जगह का कुछ एक दूसरा पहलू भी होता है। तो इस नेशनल पार्क का भी अगर आप देखोगे एक दूसरा पहलू है, और वो ये है कि इसमें जो प्रजातियां रहती हैं, जो ट्राइब्स थे इसमें अभी भी हैं, स्पेशली जो गोंड ट्राइब हो गया, बाइगा ट्राइब हो गया। बाइगा की मैं बात करना चाहता हूँ स्पेशली जो बाइगा ट्राइब है दोस्तों, 1968 तक इस इस नेशनल पार्क के 28 गांव में, 28 विलेजेस में बसे हुए थे जो बाइगा ट्राइब है। फिर 1968 में जाकर इनको रिलोकेशन किया गया। बोला ये गया कि हमें टाइगर का संरक्षण करना है, उनको बचाना है, इसके लिए हम इसको जो है जो है लोगों को रिलोकेट करेंगे। लेकिन जहाँ पर बाइगा ट्राइब के लोगों को रिलोकेट किया गया था, वो जो जगह थी वो बहुत ज़्यादा बंजर थी। और धीरे धीरे क्या हुआ कि ये जो लोग हैं, बाइगा ट्राइब के लोग हैं, वो अल्कोहलिज्म में फंसते चले गए। मैलनरिशमेंट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है और कई जगह ये भी बताया जाता है कि उनको अपना जी, जो जो लिविंग है उसको गुजारने के लिए, अपने आप को सपोर्ट करने के लिए जो भीख भी मांगना पड़ता है, बेग करना पड़ता है। तो ये भी एक दूसरा पहलू और कहीं ना कहीं इसको अभी हमें सोचना चाहिए। आपका क्या मानना है इसको लेकर आप बता सकते हो। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जब मैं यहाँ पर आया तो बताया गया कि जुलाई, अगस्त और सितंबर, ये तीन महीना ये जो नेशनल पार्क है वो क्लोज रहता है मानसून की वजह से, और फर्स्ट अक्टूबर से ये खुलता है हर साल। तो अभी तो नवंबर का महीना चल रहा है, बहुत ज़्यादा ठंड नहीं है, रात को तो थोड़ी सी हो जाती है जहाँ पर मैं हूँ। एंड इनफैक्ट एकदम जंगल में ही हूँ, प्रॉपर टेंट है पूरा। और इसके अलावा जो नदी की अगर हम बात करें, जो बंजार नदी जो आपने देखा अभी, ये जो बंजार नदी है और इसकी ये लगभग 64 किलोमीटर का है, जो पूरी एक लाइफलाइन मानी जाती है इस नेशनल पार्क के लिए। एंड इसके अलावा ये इसकी शुरुआत जो होती है ना बंजार नदी की, वो होता है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का जो बॉर्डर है वहाँ से होता है। वहाँ पर एक रीजन है जिसका नाम है मलजखंड रीजन, वहाँ से इसकी शुरुआत होती है। और ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है नर्मदा नदी की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन, कि नर्मदा नदी की एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है बंजार नदी। तो बंजार नदी यहाँ से छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बॉर्डर से शुरुआत होता है मलजखंड रीजन में, और ये नॉर्दर्न ट्रेवल करती है। नॉर्दर्न ट्रेवल करते करते नर्मदा में मर्ज हो जाती है। नर्मदा जैसे कि अगेन आपको पता होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है, आ, हमारे देश की फिफ्थ लार्जेस्ट रिवर है, और कुछ चुनिंदा रिवर में है जो कि वेस्टर्न फ्लो होती है, क्योंकि ज़्यादातर नदी आपने देखा होगा हमारे देश में वो आपका ईस्टर्न फ्लो होती हैं, लेकिन नर्मदा और तापी ये दो ऐसी बड़ी नदियां हैं जो कि ईस्टर्न फ्लो होता है, जो कि अरेबियन सी में जाकर मिलती हैं, और ज़्यादातर नदियां ईस्टर्न फ्लो होता है और वो बे ऑफ बंगाल में जाती हैं। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। कैसा लगा ये सब जानकर आपको? और कुछ चीज़ रह गया हो जो लोग यहाँ से बिलोंग करते हैं, लेट मी नो आप क्या इसके बारे में थोड़ा बहुत जानते हो। आई थिंक जब ये वीडियो अपलोड होगा तब तक मैं यहाँ से जा भी चुका हूँ एंड कल से जो प्रॉपर वीडियोज़ हैं Current Affairs के वो फिर से आते रहेंगे। एंड बहुत ही अच्छा लगा, कहीं भी जाता हूँ तो मन करता है कि थोड़ा बहुत वहाँ के बारे में बताऊँ। एंड क्योंकि ये तो मैं एकदम नेचर के बीच में था एंड बंजार नदी ये बगल से गुजर रही है जहाँ पर मैं रुका हुआ हूँ, तो उसके लिए सोचा कि आपको डेफिनेटली बताना चाहिए। Thank you so much and नमस्कार दोस्तों।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।